इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे IXIGO के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर वन के नंबर्स को जस्ट अभी पब्लिश कर दिया है। कंपनी की बात करें तो रिसेंटली हमें मार्केट में लिस्ट होती हुई देखने को मिली थी और आफ्टर लिस्टिंग कंपनी ने ये दूसरी बार अपने क्वार्टर के नंबर्स पब्लिश किए। इससे पहले क्वार्टर फोर के नंबर्स आए थे, तो अब की बार कंपनी ने क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट करी। तो चलिए देखते हैं IXIGO के इस बार के क्वार्टर वन के नंबर्स कैसे रहे। तो आज की बीओडी में जो डिस्कशन हुआ है वो कंपनी ने सिर्फ और सिर्फ अपने क्वार्टरली नंबर्स को लेकर किया, जो कि स्टैंड लोन और कंसोलिडेटेड है along with the limited review reports. और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें, जिससे रिजल्ट आते ही पाँच से दस मिनट में आपको अपडेट इस चैनल पे मिल जाएगा। तो बात करेंगे हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स की। सारे फिगर मिलियंस में इन करोड़ में बात करेंगे। क्वार्टर वन की अर्निंग से क्वार्टर फोर की है, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। पहले बात करते हैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की, जो कि 156 करोड़ से 181 पे आ गया, क्वार्टरली 164 से 181 पे। तो मार्केट का भी एग्जैक्ट अनुमान 181 करोड़ का था, जो कि बिल्कुल इनलाइन होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो मार्केट एस्टिमेट के हिसाब से बिल्कुल है नंबर्स और क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह कंपनी के रेवेन्यू बढ़े हैं। देन उसमें आप अदर इनकम ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम, जो कि 158 से 184 पे आ गई, क्वार्टरली 167 से 184 पे। तो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह इनकम कंपनी की बढ़ी है। एक्सपेंसेस की अगर बात करें तो कंपनी की इनकम ग्रो करी तो एक्सपेंसेस भी 150 से 168 पे आ गए ईयरली और 152 से 168 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो जिस तरीके से इनकम ग्रो हुई, सेम एक्सपेंसेस भी कंपनी के क्वार्टर प्लस ईयरली बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को आफ्टर टैक्स कितना प्रॉफिट हुआ। बट अगर आप देखेंगे तो इस बार एक्सेप्शनल आइटम में एक थ्री करोड़ की एडिशंस करी गई हैं, जिसकी एडिशन के बाद कंपनी के प्रॉफिट थोड़े से बढ़ गए। तो डिस्कस करते हैं कंपनी को after all the adjustment of taxes and exceptional item कितना प्रॉफिट हुआ फॉर द पीरियड. तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में एट करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार फोर्टीन करोड़ पे आ गए, और क्वार्टर फोर में सेवेंटी थ्री करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार फोर्टीन करोड़ पे आ गए। और मार्केट का ऐसा अनुमान था थर्टीन करोड़ सेवन लाख के प्रॉफिट आएंगे, जो कि वहाँ से प्रॉफिट हमें अब देखने को मिल रहे हैं। तो इस बार के जो नंबर है IXIGO के काफ़ी शानदार हैं। क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह ग्रोथ हुई है और मार्केट एस्टिमेट को बीट किया। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में पॉइंट टू फोर से पॉइंट थ्री नाइन पे आ गया ईयरली और पॉइंट टू फोर से पॉइंट थ्री नाइन पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो जिस तरीके से प्रॉफिट ग्रो की है, सेम ईपीएस में भी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल जो इस बार के नंबर्स हैं IXIGO के काफ़ी अच्छे हैं और मार्केट एस्टिमेट को भी बीट किया। तो मोस्ट प्रोबेबली एक मार्केट का पॉजिटिव रिएक्शन हो सकता है और शेयर प्राइस में भी तेज़ी आ सकती है। तो आपके पास कितने शेयर्स हैं इसके कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।